Good afternoon guys, welcome to our channel Day Trader for Beginners DT4B। तो आज हम बात करने वाले हैं अपने swing trading strategy number three. तो इस swing trading strategy number three का क्या सीन है और क्या नहीं, हम कैसे स्विंग ट्रेड करेंगे इसमें आने वाले टाइम में, आपको कैसे करनी चाहिए और कैसे नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले मैंने आपके लिए एक अकाउंट, नॉट अकाउंट, इज नाम लिया है अपने क्या बोलते हैं ट्रेडिंग अकाउंट के लिए, इज़ आईसीआईसीआई बैंक। तो आईसीआईसीआई बैंक के अंदर में पैटर्न ढूंढते हैं हम, ठीक है। तो पैटर्न ढूंढने से पहले मैं आपको इसे ब्रीफ कर दूं बहुत अच्छी तरीके से, जो आपको समझ में आएगा। I will take a black colour. हमें आपको uh, तीन तरीके की कैंडल्स, ठीक है, थ्री टाइप्स ऑफ कैंडल्स हमें लेनी है, right. Three type of candles लेनी है, first and then second and then third, right. First first candle जब हम लेंगे, उस कैंडल का नाम होता है pin bar, right. Pin bar candle लेंगे, और Pin Bar कैंडल होती कैसे, इस तरीके से बनती है और इस तरीके से बनती है, राइट। तो हम अपनी कैंडल इस तरीके की अगर बनती है, दो कैंडल इस तरीके से बनती है, तो हम डिसीजन ऐसे लेते हैं, right. I will show you how to find out this. For example, इसके ऊपर आपने बना रखा है, तो Pin Bar देखना है। जब भी Pin Bar बनेगा तो ट्रेंड चेंज हो जाता है, राइट। Pin Bar का मतलब होता है जब ऐसी बने, ऊपर टेल नहीं होनी चाहिए, ये टेल, ये टेल ऐसे नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। Will not considered over there, okay, we are considered on the flat bottom और flat top of the bar, right. Pin bar का मतलब इसकी टेल काफ़ी बड़ी होती है एंड uh, ये चीज़ काफ़ी छोटी होती है, मीन्स बॉडी काफ़ी छोटी होती है। तो Pin Bar कैंडल्स ढूंढेंगे, उसके बाद में हम बाइंग एंड सेलिंग करने की कोशिश करेंगे इसमें। uh, अब ये नहीं है Pin Bar, Pin Bar ये नहीं है, pin bar we will find out, right. Pin bar बनेगा उसके बाद ही हम पिन, लेट it भी हम Pin Bar को ढूंढ लेते हैं पहले, उसके बाद में हम बात करेंगे Pin Bar के बाद में अगली कैंडल कौन सी है, राइट। तो as such pin bar candles तो वन डे में नहीं मिल रही है हमें, राइट। तो हम एक काम करते हैं, फोर आवर में चलते हैं। फोर आवर में हमें चार कैंडल एक दिन की मिल जाएंगी, चार से पाँच कैंडल्स। तो Pin Bar फ्लैट बॉटम देखेंगे अपना, ठीक है, फ्लैट बॉटम फ्लैट टॉप देखेंगे अपना। देखिए ये रहा, ये देखो, ये फ्लैट बॉटम है, फ्लैट वो है, बट इसके अंदर में बॉडी काफ़ी बड़ा है, तो बॉडी एकदम छोटी होनी चाहिए और Pin Bar कैंडल्स होने चाहिए, ठीक है। Pin Bar कैंडल्स होते हैं पिन पिन टाइप, इस उसकी नोक काफ़ी मोटी हो, पतली हो और एकदम ऊपर से एकदम छोटी बॉडी हो, राइट। तो अब उस तरीके की हम मैं ट्राई कर रहा हूँ मिल जाए, बट ऐसा नहीं मिल रहा है। एक काम करते हैं, हम अपनी वॉच लिस्ट में से इसको ना लेके H D F C bank लेते हैं, शायद उसमें मिल जाए। उसमें वॉलेटिलिटी काफ़ी हाई होती है तो इसमें मिल जाएगी as such. Okay, four hour chart है तो Pin Bar इसमें शायद मिल जाए H D F C bank में हमें, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग रह सकता है आपके लिए। Then pin bar एक भी नहीं मिल रही यार, ऐसे कैसे हो सकता है Pin Bar नहीं मिलेगी तो काम नहीं बनेगा हमारा। तो ऐसे क्योंकि मैं आपके सामने ही ढूंढ रहा हूँ, मैंने ढूंढ के नहीं रखा था इसे, राइट। तो गाइज आप देख सकते हैं ये Pin Bar मिल गया है हमें। ऐसे इसे भी Pin Bar ही बोलेंगे हम, ऐसे नहीं कि मतलब इसमें इस तरीके से है तो हम लेंगे। फ्लैट बॉटम होना चाहिए, पर थोड़ा सा ये प्राइस रिजेक्शन दे देगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, because ऐसा मुझे कोई Pin Bar मिल नहीं रहा है, क्योंकि इतना छोटा छोटा Pin Bar आप पर्टिकुलर कैंडल में देखोगे तो आप नहीं ले पाओगे, लॉन्ग टर्म लेना है हमने, ठीक है। तो Pin Bar मिला, Market एकदम ऊपर गया, Pin Bar कैंडल बना एंड द Market नीचे, ठीक है। तो सबसे पहले हमने कैंडल्स इसके बारे में बात कर ली, Pin Bar के बारे में। सेकंड हम बात करेंगे अपनी Inside Bar, Inside Bar, ठीक है। इनसाइड, इनसाइड का मतलब क्या होता है, मैं इसके लिए कलर चेंज करता हूँ आपके लिए, is a green colour, right. एक ग्रीन कैंडल बना, ऐसे कैसे बन सकता है, एंड then red candle बना, फिर रेड कैंडल बना, फिफ्टी परसेंट रेड कैंडल मतलब इनसाइड, इसी के इनसाइड में बनना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल ये रेड कैंडल बड़ा सा बना, तो अगली कैंडल ना ही इसके हाई को ब्रेक करे ना ही इसके लो को ब्रेक करे, ठीक है। तो उसे Inside Bar बोलते हैं, तो वो भी ढूंढते हैं, चलो let's see. फिर इन तीनों का मिक्सचर करके मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं बोलना क्या चाहता हूँ आपको, ठीक है। तो Inside Bar मुझे मिल गया है अगले ही दो तीन टाइम के बाद में। ये Inside Bar दिख रहा है आपको, एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल बना और एक फिर ग्रीन कैंडल बना जो इसके अंदर ही है, ना इसका हाई हाई तोड़ा ना ही इसका क्लोज तोड़ा, राइट, ना ही इसका लो तोड़ा ना ही इसका हाई तोड़ा, ठीक है। फिर एज सच मैं और दिखा देता हूँ आपको जो Inside Bars होते हैं, राइट। आप कुछ लोग बोलेंगे सर आप तो रेड ही होना चाहिए, रेड नहीं, ऐसा नहीं है, एक ब्लू हो सकता है, एक रेड हो सकता है, एक ग्रीन हो सकता है। ये वाले दो कैंडल्स आप कंसिडर करके चल सकते हैं, राइट। तो ये हो गया आपका। अब इस Inside Bar के बाद में ट्रेडिंग व्यूज आगे देखने कैसे वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। आपको सबसे पहले इसको समझना है आपको, ठीक है। उसके बाद में हम डिस्कस करेंगे। आपने Inside Bar देख लिया, अब हम बात करेंगे फॉल्स कैंडल्स की। किसकी? फॉल्स कैंडल की। फॉल्स कैंडल क्या होता है ना कि आपको क्या होता है कि जैसे ब्लैक लाइन मतलब रेड कैंडल बना एंड then Inside Bar बना, Inside Bar बनने के बाद में अगला क्या होता है, पहले दो ग्रीन बनी, लगातार दो ग्रीन बनी, राइट, दो तीन दो ग्रीन बनी, तो कंफर्मेशन मिल गया कि it's time to be going up, going up. But होता क्या है कि एक कैंडल नीचे ब्रेकआउट कर देती है। नीचे ब्रेकआउट का मतलब है कि इस कैंडल जो फर्स्ट वाली कैंडल थी उसका प्राइस को तोड़ देती है, तो वो होता है फेक। फेक का मतलब है हम सोच रहे हैं बाइंग की, बट मुझे इसने इंडिकेशन दे दी किसकी, किसकी इंडिकेशन दे दी इसने मुझे, सेल की। तो मैं ऐसी चीज़ों पे नहीं जाऊंगा, क्योंकि अक्सर क्या करते हैं ना लोग आ, ये चीज़ भूल जाते हैं और बाइंग कर बैठते हैं, और बाई करने के बाद में फिर वो रोते हैं, ठीक है। अब मैं दिखाता हूँ कैसे।
इसी बार को आप देखेंगे, Inside Bar बना, Inside Bar बनने के बाद में अगली कैंडल बनी, अगली कैंडल बनने के बाद में ब्रेकआउट नीचे की तरफ दे रहा है। अगर ये ब्रेकआउट नीचे की तरफ दे रहा है is a false signal, because हमें तो दो सिग्नल तो हमें कैसे दिए हैं, बाय के दिए हैं, बट इसने मुझे फिर बाद में फॉल्स सिग्नल दे दिया। आप देख सकते हो कितना प्राइस नीचे से चला गया। For example you buy from over a right thirty two seven one, और आपका लॉस कितने तक गया, मीन्स ऑन एन एवरेज आपको लॉस छः सौ रुपये का लॉस हुआ पर Share पे। तो ये बहुत बड़ा फेक पोजीशन होता है, राइट। तो इसे फेक पोजीशन ना करने के लिए आपको करना क्या है, अब मैं आपको राइट दिखाता हूँ, राइट सिग्नल्स कौन से होते हैं, ठीक है। आपको लगातार ऐसे बनेंगे। For example this is two candle green की, देखो आपको Inside Bar कैंडल्स देखनी है, ठीक है, Inside bar candles. For example ये देखोगे आप Inside Bar कैंडल मैं आपको दिखाता हूँ कैसे देखते हैं। ये देखिए, ये Inside Bar कैंडल है, ये देखो, ये देखो, देखो Inside Bar कैंडल है। अगर ये रेड का सिग्नल दे रहा है तो ब्रेकआउट नीचे करना चाहिए या ब्रेकआउट ऊपर करना चाहिए। मुझे पता है अगर सेल साइड है तो नीचे ब्रेकआउट होगा तो पॉसिबल है हम बाय करेंगे, राइट। सॉरी, हाँ। तो अब मैं आपको एक ट्रेंड लाइन ये दिखा देता हूँ। यहाँ से इसने ब्रेकआउट नहीं किया, इसने अभी भी होल्ड रखा, या होल्ड रखा, रेड लाइन दोबारा बनाई, रेड वो बनाया, ब्रेकआउट नहीं दिया, अब ब्रेकआउट दिया है। ब्रेकआउट जब भी देना उसी कैंडल पे आपको सेल मारना है, ठीक है। क्या करना है, सेल मारना है। सेल मारने के बाद में आपको टारगेट अपने हिसाब से देखो, इसको मैंने सेल मारा, कितने पॉइंट मिले मेरे को, 90 पॉइंट मिले। कितने मिले गाइस, 90 पॉइंट, 90 पॉइंट मिले, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गया आपको। आप दोबारा चलो ठीक है, लेट it भी हम कंसिडर कर लेते हैं। दूसरा एक और आपके लिए ढूंढते हैं। आ, लगातार दो Inside Bar बनना चाहिए, Inside Bar बनना चाहिए, राइट। ब्लू का बन जाए, ग्रीन का बन जाए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। Inside Bar का मतलब आपको पता चल ही गया है, राइट। तो ये बहुत डिफिकल्ट होते हैं ढूंढना, बट ये मिल जाते हैं, ऐसी बात नहीं है, राइट। अब ये देखो, आपको ये दो Inside Bar मिले, एक ग्रीन मिला, एक रेड मिला। The confirmation will be, जो ब्रेकआउट अगर ऊपर ब्रेकआउट कर देगा तो बाय करेंगे, नीचे ब्रेकआउट करेगा तो सेल करेंगे। अब ये देखो, इस चीज़ में आप ध्यान से देखोगे, ये लगातार तीन कैंडल बनी, पहली कैंडल रेड की बनी, दूसरी Inside Bar बनी और तीसरी भी क्या बोलते हैं इधर ही रही। अगली ने फिर इसे ब्रेकआउट कर दिया। जैसे इसने ब्रेकआउट किया, फोर्थ कैंडल ने जैसे ब्रेकआउट किया, वैसे ही मैंने इसकी ब्रेकआउट पे एंट्री ली यहाँ, राइट। यहाँ एंट्री लेने के बाद में मेरा टारगेट कितना भी अचीव मैं करूँ, हंड्रेड पॉइंट, टू हंड्रेड पॉइंट, वो मेरे पे डिपेंड करता है। और मैंने ऑलमोस्ट फिफ्टी सेवन पॉइंट्स है तो फोर्टी थ्री पॉइंट्स लेके, अगर मैं एक Share पे फोर्टी थ्री ले रहा हूँ तो ऑलमोस्ट कितना ले सकता हूँ सोच के देखो, राइट। तो ये इंट्राडे के लिए नहीं है, पहले मैं बता दूँ ये स्विंग ट्रेड है और स्विंग ट्रेड में आपको प्रॉफिट होता ही होता है, बट आपको पेशेंस के साथ में रखना पड़ेगा। आप Pin Bar देखो, ये Pin Bar एक ऊपर से Pin Bar बनी, एक नीचे से Pin Bar बनी, एक ऊपर नीचे से बनी तो देखो ऐसे ऊपर जा रहा है, ऊपर से बनी तो नीचे कैसे जा रहा है। तो आपको Pin Bar कैंडल ढूंढनी होती है, आपको बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग मौका मिल जाता है। अब Inside Bar और ढूंढता हूँ मैं। Inside Bar आपको देखो, जैसे जैसे आप ढूंढोगे ना उसी टाइम आपको क्या बोलते हैं ट्रेड के बारे में पता चल जाएगा। अभी देखो ये सबसे बेस्ट Inside Bar का है पहला, पहले ने क्या बोलते दूसरे वाले को ये Inside Bar नहीं है, ये ऊपर बार है, अभी Inside Bar ये बनी, दूसरी Inside Bar, तीसरी बार। अगर इसने नीचे ब्रेकआउट दे दिया तो हम सेल करेंगे, ठीक है, नीचे ब्रेकआउट दे दिया सेल करेंगे। जैसे नीचे गया इसी के इधर सेल करेंगे। आप सेल करते आप सेल करते आप देख सकते हो कितना नीचे गया Share, कितना नीचे गया ये, ऑलमोस्ट ऑन ऑलमोस्ट आपको इसने on an average 600 points दे दिया, राइट। बट हमें तो 50 पॉइंट्स लेने हैं इसमें, ठीक है, पर ट्रेड 50 पॉइंट्स, पर स्विंग ट्रेड 50 पॉइंट्स, राइट। तो ये चीज़ आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गई, राइट। तो don't worry guys, अभी आने वाली सीरीज़ में हम और बात करेंगे अच्छे से। फॉल्स पैटर्न हमने इस सीरीज़ में बात करी, Pin Bar क्या होता है, फिर हमने बात करी Inside Bar कैंडल्स क्या होती हैं, और फिर हमने बात करी कि fake breakout and fake candles pattern कैसे बनते हैं, राइट। तो कैसे चार्ट को रीड करते हैं हम आगे और कैसे इस चीज़ को swing trading में करते हैं, तो मैंने आपको दिखा दिया कैंडल स्टिक पैटर्न्स। तो आगे आने वाली वीडियो में हम Pin Bar कैंडल स्टिक से एंट्री लेना सीखेंगे, ठीक है। तो आज तो है at the end of the day is Eid मुबारक सभी को। And one more thing guys कि आज है छुट्टी, तो आज मैं एंट्री नहीं ले पाया। अगर एंट्री लेता तो मैं आपको ज़रूर बताता स्विंग ट्रेड को लेकर के, तो कैसे एंट्री ली जाती है और कैसे नहीं, ठीक है। तो I think आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगेगी स्विंग ट्रेड स्ट्रैटेजी नंबर 3 में। तो अगली स्ट्रैटेजी में Pin Bar पे लेकर के आऊँगा और मेक श्योर मैं आपको ज़रूर समझाऊंगा अच्छे से और अच्छे से। तो thank you so much guys to watching our video. Don't forget to subscribe our channel Day Trader for Beginners DT4B. Thank you so much guys to watching our video.